टाटा मोटर्स ने कर दिया है रिवील अपने प्रीमियम हैच बैक 45X कॉंसेप्ट वहिकल का नाम दोस्तों ये वो ही प्रीमियम हैच बैक वहिकल है जो कि टाटा मोटर्स ने 2018 के आटो एक्स्पोर में पहली बार शोकेस किया था आज के इस वीडियो में मैं विनीच शर्मा आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ इसका नाम उसका मतलब और इससे जो डिवी कुछ एक और रोचक जानकारियाँ जो टाटा मोटर्स ने रिवील कर दी है तो 45X अब हो गया है टाटा ऐल्ट्रोज ये नाम लिया गया है ऐल्बेट्रोज से ऐल्बेट्रोज एक समुदरी पंची होता है जो कि जाना जाता है अपनी फूर्ती और नियंत्रन के लिए उची हवाओं पे उची उड़ान भरने वाला इपंची नियंत्रन बनाए रखत रहा है कि उसका ये निया प्रोडेक्ट भी उसके लिए नियंत्रन बनाया रखेगा और उची उर्हान भरेगा ताकि इंडियन मार्केट में ज़ला से यादा नंबर में भिख सके साथ ही में ये बेजड है टाटा मोटर के नए डेलोप्लेटफॉर्म एलफा प्लेटफॉर प्लेटफॉर्म के उपर जो कि कहलाता है अजाइल लाइट फ्लेक्सिबल एडवांस्ट प्लेटफॉर्म टाटा की माने तो एल्ट्राज नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि ये डेजाइन फ्यूचरिस्टिक है फ्यूचर का डेजाइन है जबर्दस पर्फॉर्मेंस रहेगी और कनेक्टिविटी के मामले में अब तक के सभी पैमानों को ये पार कर देगा कुछ एक इमेजेज आप सबने देखी होगी अब तो कुछ एक वीडियोज भी आ गए हैं तो मैं भी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो इमेजेज जो की इन्डियन रोड्स के उपर टेस्टिंग फेज में जो एल्ट्राज रही है वो रिवील कर दी गई है तो इसी साल मार्च के अंदर इस गाड़ी को रिवील किया जाएगा जिनिवा मोटर शो के अंदर मैंग पारिक साब जो की प्रेजिडेंट है पैसेंजर वेहिकल टाटा मोटर्स के उनकी माने तो वो कहते हैं कि 6-7 महीने के अंदर ही इस गाड़ी को इंडियन मार्केट के लॉंच कर दिया जाएगा और जैसा कि पिछले कुछ समय से हम देखते आ रहे हैं टाटा अपने नए प्रोडेक्ट्स को बहतर तो बना ही रहा है साथ में उनकी प्राइसिंग को भी काफी कॉम्पेटिटिव रख रहा है तो अगर 4-5 वेक्स जो की अब बन गया है एल ट्र के अंदर हमें जल्दी देखने को मिलेगी और हो सकता है कि इंडियन मार्केट के अंदर इस पर्टिक्लर सेग्मेंट के अंदर ये नए पैमाने सेट करें तो दोस्तों कमेंट करके बताईए कि आपको टाटा एल ट्रोड कैसी लगी और ऐसे वीडियो रेगुलरली पाने के के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जुड़िये हमारे साथ सीखते रहिए सिखाते रहिए टेक केर और जैहिंद